सरकार ने इंद्रा वासिव जनब बनाई है ताकि गरीब लोगों को आवास मिल सके प्रंत उत्र प्रदेश की जनपर दंबेटकर नगर के जलालपूर बला के उम्रन गाव में मनभावती सहित साथ लोगों को आज तक आवासना मिलने के कारण उन्हें बहुत से परेशानियों का सामना करना पड़ता है मैं गायतरी इमिरा समधाई परेशानी रहाए वहाई के परेशानी बात तिन तिन पतोई हाई आप कलोनी पावय के खाती ना पन बात कि हुसे रखे बात रखे परधान से परधान जिसे फोटू लई जयें परधान कहने कलोनी तो का मिले आज तक कलोनी भाही ना मिला भाई अब परधान के हाथ में हमरे हाथ में तबाई ना जब परधान दे हैं तब हम पाई आपके कौन परिसानी भाई परिसानी है भाग घर दुगान ना इने आपके घर ना रहे सवर कुन परिसानी हो थे यह कि जहां खाना होना बना उकुलेज पर्धान वावाल पढ़ावत रहा थे, काव कहा हैं? मिल जाए, मिल जाए. आप काव करा थे? यह मजदूरी करी थे. कवन मजदूरी? बैस यहार वहर जहां काम मिल जातो ही करी थे. अब यह पेट जियावा थाई काई सो कमाई धमाई कहिके घरद्वार है ना चान छपपर चुगा तो कलोनी और लोनी ना पर्धान देता हैं. तो कहीं जगह ना है, अगर च्छत हो थो तो भाई सही है. आप के भी प्या सूचिम नामबा है? हाँ. तो आप कलोनी पाउ के खातिन के से कहें? कलोनी के लिए परधान और धान से कहा हुआ. काउ कहें? परधान ऐसे बेकूब बनाए हैं. आए सूचिम आए ऐसे भाई आए ऐसे करे हैं. मैं वीडियो देखने वाले सबी दर्सकों से अपील करती हूँ कि जलाल पुर्बलाक के वीडियो का मोबाइल नंबर 94-6-53-0-2 पर काल कर दबाव बनाए ताकि उनकी अफ़ारे सानी दूर हो सके. मैं गायतरी राजुतर प्रदेश जन्बद अमबेटकन अगर इंडियो अनहट के लिए.